हेलो इवन, एक और नए वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम Pratyay Prakash है और इस वीडियो में जैसा आपने थंबनेल में देख लिया होगा 9 एंड 15 EMA के बारे में कुछ स्ट्रैटेजी से रिलेटेड बात करने वाला हूँ। बट मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आप जो भी स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहे हो या फिर मैं जो भी स्ट्रैटेजी यूज़ करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं केवल 9 एंड 15 EMA का स्ट्रैटेजी यूज़ करता हूँ किसी भी ट्रेड को पंच करने के लिए। 9 एंड 15 EMA को बस मैं इसलिए यूज़ करता हूँ ताकि मैं जो भी ट्रेड लूँ उसमें और कंफर्मेशन लेवल इंक्रीज हो सके। ऐसा नहीं है कि मेरा यही एक सेटअप है, यही एक स्ट्रैटेजी है, इसके अलावा मैं एक और स्ट्रैटेजी यूज़ करता हूँ। तो इसलिए अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो ऐसा नहीं है कि यही स्ट्रैटेजी केवल बेस्ट है और इसी स्ट्रैटेजी को आपको फॉलो करना है। जो आप स्ट्रैटेजी फॉलो करते आ रहे हो, जो आप सेटअप यूज़ करते हो ट्रेड करने के लिए, वही आपको सेटअप यूज़ करना है। बट हाँ, अगर आपको ये समझ में आ गया तो उस सेटअप का एक्यूरेसी लेवल और बढ़ा सकता है ये वाला स्ट्रैटेजी, ठीक है। तो उस बेसिस पर आप यूज़ कर सकते हो। जो आप पहले स्ट्रैटेजी यूज़ करते थे उसको कंटिन्यू रखो। पहले मान लो अगर आपका एक्यूरेसी लेवल 60% था तो ये स्ट्रैटेजी की मदद से वो शायद 10% 15% और इंक्रीज हो सकता है, ठीक है। तो मैं इस बेसिस पे ये स्ट्रैटेजी को यूज़ करता हूँ। इस वीडियो में मैं मेनली तीन चीज़ के बारे में बात करूंगा 9 एंड 15 EMA के बारे में, और मैं जानबूझ के लाइव मार्केट में ये जो वीडियो है वो शूट कर रहा हूं ताकि अच्छे से समझ में आ सके। इस वीडियो में 9 एंड 15 EMA के बारे में मैं मेनली तीन चीज़ के बारे में बात करूंगा। पहला, ये जो 9 एंड 15 EMA है वो है क्या और उसको चार्ट पर लगाते कैसे हैं, ठीक है, मतलब बेसिक चीज़। दूसरा, 9 एंड 15 EMA को हम लोग यूज़ करके कैसे कोई सेटअप को पंच कर सकते हैं, कैसे किसी सेटअप में एंट्री ले सकते हैं। और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस सेटअप की मदद से कैसे हम किसी ट्रेड में स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, स्टॉप लॉस को डिसाइड कर सकते हैं और कैसे हम टारगेट डिसाइड कर सकते हैं। तो ये तीनों चीज़ किसी भी ऑप्शन ट्रेडर के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हो सकता है थोड़ा बड़ा हो जाए, बट हाँ, आपको बहुत छोटा छोटा पॉइंट भी क्लियर हो जाएगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चीज़ आता है कि आखिर ये 9 एंड 15 EMA लगता कैसे है। मुझे 10 सेकेंड दो, आपको मैं 9 एंड 15 में कैसे लगता है वो समझा देता हूँ। तो यहाँ पर सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है इंडिकेटर वाला, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस पर आपको सर्च करना है EMA, यहाँ पर आया मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे ना, यहाँ पर एक और EMA add हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर 3 EMA आ गया। अगर आपको 2 EMA लगाना है तो 2 बार क्लिक कर दो। और अगर आपको सेटिंग चेंज करना है तो मान लो इसका सेटिंग चेंज करना है मुझे, ठीक है, तो यहाँ पर आप जाके सेटिंग में इसका वैल्यू जो है 9 है, इसको आप 15 कर सकते हो या फिर 9 रहने दे सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप EMA को लगा सकते हो। मैं इसको अभी कट कर दे रहा हूँ क्योंकि पहले से 2 EMA लगा हुआ है, ठीक है। ये निफ्टी 50 का चार्ट है 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। दूसरा चीज़ समझते हैं कि आखिर ये 9 एंड 15 EMA होता क्या है और ये काम कैसे करता है। देखो, ईएमए का डायरेक्शन हमेशा तीन ही हो सकता है, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है। या तो ऊपर की तरफ, या तो साइडवेज, या तो डाउन साइड की तरफ। ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। अब हमें किस ट्रेंड में ट्रेड करना है, अब हमें किस डायरेक्शन में ट्रेड करना है, सबको पता है कि जब ईएमए साइडवेज रहेगा तो मार्केट साइडवेज रहेगा, तो उस दौरान मुझे कोई ट्रेडिंग नहीं करना है। जब ईएमए का डायरेक्शन अपसाइड की तरफ हो तो हमें अपसाइड की तरफ ट्रेड लेना है, यानी कॉल साइड की तरफ। और अगर ईएमए का डायरेक्शन डाउन साइड की तरफ हो तब हमें पुट साइड की तरफ ट्रेड लेना है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया, ये बेसिक चीज़ है। अब इतना तो सबको पता है कि यार ये नीचे जाएगा तो मुझे डाउन साइड की तरफ ट्रेड लेना है, ऊपर जाएगा तो अप साइड की तरफ ट्रेड लेना है, और साइडवेज रहा तो कोई ट्रेड नहीं लेना है। लेकिन एंट्री और एग्जिट कब करना है ये मैटर करता है। इतना बेसिक चीज़ आपको क्लियर हो गया। अब मैं दूसरे पार्ट की तरफ मूव कर रहा हूँ कि ईएमए की मदद से हम लोग किस तरीके से एंट्री और एग्जिट ले सकते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। अब ये पॉइंट डिस्कस करने से पहले ना मैं आपको एक बेसिक चीज़ बताता हूँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ कि ईएमए के पास किस तरीके का कैंडल बन रहा है वो हमें डिसाइड करवाता है कि हमें एंट्री लेना चाहिए या फिर नहीं। तो तीसरे पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि एंट्री एग्जिट कब लेना चाहिए, और दूसरे पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ईएमए के पास किस तरीके का कैंडल बन रहा है। मैं कोई hammer candle, big bar candle या फिर डोजी टाइप कैंडल को, मतलब टाइप्स ऑफ कैंडल एक्सप्लेन नहीं करने वाला। मैं साइकोलॉजी एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैंडल के पीछे क्या साइकोलॉजी रहता है, क्या हमें वहां पे एंट्री या फिर एग्जिट लेना चाहिए कि नहीं। तो देखो अभी लाइव मार्केट में क्या चल रहा है, ये निफ्टी फिफ्टी का फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट है। अभी लाइव मार्केट में क्या चल रहा है इसको हम लोग फाइव मिनट का करते हैं। यहाँ पर क्या दिख रहा है आपको, सिंपल सा यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ से ईएमए का डायरेक्शन कैसा है, अपसाइड की तरफ है, और नीचे से भी डायरेक्शन कैसा था, अपसाइड की तरफ था। तो ओवरऑल ट्रेंड ईएमए का अभी के टाइम पे, मतलब छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेंड कैसा है, ईएमए का डायरेक्शन अपसाइड की तरफ है, यानी हमें अभी कॉल साइड की तरफ ट्रेड प्लान करना है, पुट साइड की तरफ नहीं करना है। पुट साइड की तरफ कब करना है, जब कोई कैंडल, जब कोई बड़ा कैंडल ईएमए के नीचे क्लोज करे और सस्टेन हो, ठीक है ना, उस तरीके का कैंडल क्लोज होते रहे, तब हमें प्लान कर सकते हैं कि हाँ शायद ईएमए का ट्रेंड डाउन ट्रेंड की तरफ आ सकता है। लेकिन अभी का सिचुएशन कैसा है, अपसाइड की तरफ है, ठीक है। एक ट्रेंड आपको पता चल गया कि हाँ ईएमए का डायरेक्शन अपसाइड की तरफ है। दूसरा चीज, ईएमए के पास किस तरीके का कैंडल बन रहा है, तो मैं मेनली दो कैंडल्स को ऑब्जर्व करता हूं। पहला पिन बार कैंडल और दूसरा बिग बार कैंडल, इसके अलावा कोई और कैंडल नहीं। पिन बार कैंडल बोलने का मतलब कि क्या ईएमए के पास मार्केट आता है और वहां से कोई रिजेक्शन कैंडल बनाता है कि नहीं, ठीक है। मैं लाइव वीडियो में भी हमेशा यही चीज़ बोलता हूं कि भाई देखो ईएमए के पास आने दो मार्केट को, वहां से कोई रिजेक्शन बनाएगा ना तो एक अच्छा सेटअप बन सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे इस तरीके का फाइव मिनट का कैंडल एक बहुत अच्छा पिन बार टाइप बनाया, ठीक है, रिजेक्शन लिया ईएमए से, तो यहां पर इस जोन पे हम लोग एंट्री ले सकते थे।
स्टॉप लॉस कहाँ रह सकता था? इसी कैंडल के लो पे, ठीक है। ये स्ट्रैटेजी होता है, ये ईएमए की मदद से हम लोग सेटअप बना सकते हैं और ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये पिनवार कैंडल का मतलब क्या हुआ? देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये पिनवार कैंडल क्या होता है और इसकी मदद से क्या सच में ट्रेड को प्लान कर सकते हैं। तो इस पिनवार कैंडल का मतलब क्या होता है हम लोग वो समझने का ट्राई करते हैं। क्या होता है, जब ये कैंडल बनना स्टार्ट हुआ तो वहाँ यहाँ से जो सेलिंग कर रहे होंगे वो सेलर जो है वो मार्केट को पहले इस लेवल तक लेके गया, ठीक है, क्योंकि ये बॉडी कहीं ना कहीं यहाँ तक आया होगा ना, तभी तो एक विक्स बना। जैसे ही बॉडी इस लेवल पे आया, ईएमए के पास आया, ईएमए से अचानक से बाइंग होना बहुत तेजी से स्टार्ट हो गया। और जब इस कैंडल को क्लोज होने का टाइम आ गया, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है, जब इस कैंडल को क्लोज होने का टाइम आ गया तो यहां पर ज्यादा डोमिनेट कौन किया? बायर्स किया। सेलर्स जो था वो यहां तक मार्केट को लेके गया था। सेलर्स ट्राई किया कि ये कैंडल इस तरीके का रेड कैंडल को क्लोज किया जाए। ईएमए से इतना अच्छा बाइंग हुआ कि यहाँ पे बायर्स काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखा है एज कंपेयर टू सेलर्स। अगर यहाँ पर सेलर स्ट्रॉन्ग होता तो ये कैंडल रेड में क्लोज होता और हल्का नीचे क्लोज होता, ईएमए के पास क्लोज होता। तब यहाँ पर हम लोग प्लान नहीं कर सकते हैं अपसाइड की तरफ, ठीक है। तो जो यहाँ से बाइंग किए होंगे वो वापस कंटिन्यू करेंगे बाइंग, ठीक है। और बाइंग जब कंटिन्यू हुआ तो एक अच्छा सेटअप बन गया और यहां से जो बाइंग कर रहे होंगे ना उनका स्टॉप लॉस इसी कैंडल के लो पे होगा, मैक्सिमम लो का। ये पता करना बहुत जरूरी है, ठीक है। और इस तरीके का कैंडल कहीं बाहर बन गया तो, ईएमए से दूर बन गया तो तब ये काम नहीं करेगा। अगर ऐसा कैंडल ईएमए के पास बने तब ये सेटअप बहुत अच्छे से काम करता है। ये पिनवार कैंडल जो है वो पहला टाइप ऑफ कैंडल हो गया। पर मैं दो तरीके का कैंडल का बात किया था, एक बिग बार और एक पिन बार। तो बिग बार कैसे काम करेगा? मान लो ईएमए का डायरेक्शन अपसाइड की तरफ है, ठीक है, और यहां पर कोई बड़ा सा बिग बार टाइप कैंडल बना दिया ईएमए से। मान लो ये कैंडल है जो बड़ा सा कैंडल है जो ईएमए के ऊपर एक बिग बार कैंडल बना दिया, तो ठीक है। अब यहां पर ट्रेड कैसे प्लान किया जा सकता है? जब भी ईएमए के ऊपर कोई बड़ा कैंडल बनाए, हमें वेट करना है थोड़ा सा, हमें वेट करना है कि अगला कैंडल हल्का सा नीचे आए, थोड़ा सा ईएमए के पास आए, तो एक सही एंट्री पॉइंट होगा। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं? क्योंकि मार्केट में कभी भी बड़ा सा ग्रीन कैंडल मान लो बन गया या फिर बड़ा सा रेड कैंडल बन गया, तो जो स्टॉप लॉस होता है ना बहुत सारे लोगों का इसी जोन के नीचे होता है। तो वो लोग नहीं चाहेंगे कि अगला जो कैंडल बने या फिर दो तीन कैंडल जो बने वो इस कैंडल के नीचे आके क्लोज हो जाए, वो नहीं चाहेंगे क्योंकि उनका स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। या फिर जो सेलिंग कर रहे हैं वो चाहेंगे कि अगला दो तीन कैंडल और रेड बने, ठीक है, क्योंकि अगर वो ऊपर की तरफ मूव कर गया तो यहाँ से जो सेलिंग कर रहे होंगे उनका भी स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। मतलब क्या हुआ, अगर EMA का ट्रेंड अपसाइड की तरफ है, कोई बिग बार कैंडल बनाता है EMA के ऊपर, तो हल्का सा वेट करना है, छोटा सा एक पुल बैक आने का, उस पुल बैक में हमें एंट्री लेना है और स्टॉप लॉस कहाँ रहना चाहिए, इसी बिग बार कैंडल के लो पे। अगर कोई कैंडल इस बिग बार कैंडल के नीचे क्लोज कर दिया, हमें ट्रेड को तुरंत कट कर देना है। ये एक तरीका होता है किसी भी ट्रेड में एंट्री बनाने का और ट्रेड को कट करने का। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भैया आपने जो एक्सप्लेन किया है वो समझ में तो आ जाता है, बट लाइव मार्केट में कैसे अप्लाई करें, कहाँ पर एंट्री कहाँ पर एग्जिट, समझ में नहीं आता है। तो इसलिए मैं जानबूझ के लाइव मार्केट में एक्सप्लेन किया हूँ। मैं यहाँ से अभी आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई करके बताऊंगा EMA के डायरेक्शन की मदद से और कैंडल्स की मदद से कि आने वाले टाइम में अगला आधे घंटा या फिर एक घंटे में मार्केट किस तरीके से मूव करेगा वो कैसे पता करते हैं। चलो ठीक है, तो चलो ठीक है, देखते हैं हम लोग कि क्या मेरा एनालिसिस सही रहता है कि नहीं। बाइंग कहाँ से स्टार्ट हुआ है, इस लेवल से आज के दिन यहाँ से बाइंग स्टार्ट हुआ है, उसके बाद मार्केट ऊपर गया है, हल्का सा पॉज लिया है, फिर बाइंग यहाँ से स्ट्रांग हुआ है। तो एक दो लेवल मार्क होता है, तो मैं दो लेवल मार्क करता हूँ। इस जोन पे बाइंग हुआ है और इस जोन पे बाइंग हुआ है। तो पहला स्टॉप लॉस कहाँ होगा बायर्स का, इस लेवल पे होगा, और दूसरा स्टॉप लॉस कहाँ होगा, इस जोन के नीचे होगा, क्योंकि यहाँ से बहुत अच्छा एक बिग बार टाइप एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल क्लोज किया है, तो बहुत सारे लोगों का स्टॉप लॉस यहाँ पे भी होगा। तो बायर्स का स्टॉप लॉस कैसा हो रहा है, ऊपर की तरफ मूव करते जा रहा है, पहले यहाँ था फिर यहाँ पर हो गया। अगला डायरेक्शन आने वाले आधे घंटे में मार्केट का डायरेक्शन कैसे हो सकता है। अब बहुत सारे लोगों को लगेगा कि यार मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, क्योंकि बायर्स का स्टॉप लॉस शिफ्ट होता जा रहा है। मार्केट का डायरेक्शन ऊपर तब जाएगा जब कोई कैंडल या फिर कोई बड़ा सा कैंडल इस लेवल के ऊपर क्लोज कर दे। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, अगर मार्केट यहां से रिवर्स हो गया, अगर मार्केट यहां से रिवर्स हो गया तो जो सेलर्स है, पहला सेलर्स यहां से डोमिनेट किया, दूसरा सेलर यहां पे डोमिनेट किया, मतलब सेलर्स जो है उसका डायरेक्शन शिफ्ट हो रहा है डाउन साइड की तरफ, समझ रहे हो आप। तो सेलर्स जो है जब शिफ्ट हो रहा है डाउन साइड की तरफ तो उनका स्टॉप लॉस भी शिफ्ट हो रहा होगा डाउन साइड की तरफ, मतलब सेलर्स एक तरीके से एग्रेसिवली मार्केट को गिराना चाह रहे हैं। इस जोन पे अच्छा सेलर्स था जिसकी वजह से मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पाया और यहां से सेलर्स यहां पे शिफ्ट हुआ और यहां से मार्केट को फॉल करा दिया। अगर ऐसा कंडीशन होगा तो हमें बाइंग की तरफ बिल्कुल नहीं जाना है, लेकिन बाइंग की तरफ कब जाना है, जब इस लेवल का ब्रेकआउट आ गया। तो जो यहां से सेलिंग कर रहे होंगे उनका स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, उनका जब स्टॉप लॉस हिट होगा तो मार्केट इस लेवल से अच्छा खासा मूव करेगा। इस लेवल से मार्केट जब क्रॉस करेगा तो एक अच्छा बिग बार कैंडल क्लोज करेगा ग्रीन कलर का, और अगला 5 से 10 मिनट या फिर 15 मिनट एक बुलिश मोमेंटम दिखाएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ है। लेकिन अगर यहां से सेलिंग स्टार्ट हो गया, यहां से मार्केट ऊपर नहीं जा पाया और एक बड़ा सा रेड कैंडल बना दिया, ठीक है, कुछ इस तरीके का ट्रेंड लाइन बन जाएगा।
कुछ इस तरीके का ट्रेंड लाइन बन जाएगा। तो ऐसे हम लोग चार्ट को रीड करते हैं, ठीक है। और अगर इस लेवल से सेलिंग आ गया और सेलिंग होते होते इस लेवल का ब्रेकडाउन कर दिया और लोअर लोस का फॉर्मेशन हो जाएगा, विच इंडिकेट्स कि सेलर्स है मार्केट में अभी भी, ठीक है। तो ऐसे हम लोग पता करते हैं, ऐसे हम लोग चार्ट को रीड करते हैं। रैंडमली ट्रेड लेना गलत डिसीजन होता है। सेटअप का वेट करना, दिन में एक ट्रेड दो ट्रेड ही लेना, लेकिन एक सेटअप का वेट करना और खुद को पेशेंटली इंतजार करना है कि भाई जब मेरा सेटअप आएगा तभी ट्रेड लेना है, तब एक अच्छा स्ट्रैटेजी माना जाता है, तब आपको प्रॉफिट होने का चांस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। अगर मैं इस तरीके से चार्ट रीडिंग करता हूँ तो मुझे ज़्यादा हेल्प मिलता है और मुझे ज़्यादा अच्छा से समझ में आता है। पहला चीज़ तो हो गया ये चार्ट रीडिंग, दूसरा चीज़ हो गया कैंडल का साइकोलॉजी और तीसरा चीज़ हो गया ईएमए का डायरेक्शन। इसके अलावा मैं और कुछ यूज़ नहीं करता हूँ अपने सेटअप में। अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले मैं बस इन तीनों चीज़ को चेक करता हूँ एंड फिर ट्रेड को प्लान करता हूँ। अगला वीडियो जो मैं मेन सेटअप यूज़ करता हूँ, मॉर्निंग का जो सेटअप होता है जो मैं मेनली यूज़ करता हूँ उसके बारे में रहेगा। इस वीडियो में मैं उसको इसलिए एक्सप्लेन नहीं कर पाया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाता। वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं गारंटी देता हूँ आने वाले टाइम में आपको बहुत अच्छा कंटेंट मिलने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।